ओके, तो wireless जो टोपोलॉजीज़ की ये वाली वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं माफ़ी चाहूँगा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक छोटा सा प्रैक्टिकल दिखाना था, एक डेमोन्स्ट्रेशन है, वो नहीं दिखा पाए हम। तो एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं इसके बहाने, एक मिनट लगेगा जस्ट हमें। जैसे यहाँ पे एक्सेस पॉइंट लिखा है ना, आप कोई भी एक एक्सेस पॉइंट लीजिए और कुछ क्लाइंट्स हम लेंगे। जैसे आप देखिए पीसी है आपका, है ना, एक लैपटॉप है आपके पास, और एक आपके पास कोई स्मार्ट डिवाइस होगा, आई थिंक ये वाला है ना। देखिए यहाँ पे मेरे को क्या है, wireless की कनेक्टिविटी चाहिए। ये देखिए जुड़ा ना आपका wireless से। तो पीसी में और लैपटॉप में अगर आपको wireless की कनेक्टिविटी चाहिए तो आपको पता है बाय डिफ़ॉल्ट नहीं मिलती, क्योंकि आपको क्या है, एक सिर्फ लैन कार्ड मिलता है। इसको आप क्या करिए, पहले बंद करिए एक बार ज़रा, पैकेट ट्रेसर में कैसे करना वो बता रहा हूँ। इसको आप हटाइए ज़रा यहाँ से, और ये जो पहला मॉड्यूल दिख रहा है डब्ल्यू पी सी थ्री हंड्रेड, इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप करिए, फिर ऑन कर दीजिए। उसके बाद इसका मतलब क्या हुआ, आपने एक तरह से ट्रांसीवर लगा दिया है अपने लैपटॉप में या अपने एक्चुअल में। देखिए लैपटॉप में तो ट्रांसीवर की ज़रूरत नहीं है, वो मिलता ही है वाईफाई कार्ड, है ना। ज़रूरत पड़ती है आपको पीसी में। तो पीसी बंद करिए और लैन कार्ड हटाइए यहाँ से और मॉड्यूल लगाइए wireless management port, and then आप इसको ऑन कर दीजिए। तो ये सारा आपका एक वाईफाई नेटवर्क बनेगा पूरा इस तरह से। ये जो है आपका कंप्लीट, इसको हम क्या बोलते हैं, एक बीएसएस। ये टेक्निकली इसको क्या बोलते हैं, जो एक्सेस पॉइंट का सारा का सारा टेक्निकली कनेक्टिंग, सॉरी कनेक्टिविटी का ये जो मीडियम है, जो रेंज है टोटल, ये है आपका बीएसएस एंड बीएसए। इसका जो मैक एड्रेस होगा इस एपी का, जैसे मैं आपको दिखाऊं अगर यहाँ पे, इसमें नहीं दिखा रहा है ना, तो कॉन्फ़िग में मैक नहीं दिखा रहा होगा, बट ओके, जो भी मैनुअल में इसका मैक होगा वो क्या कहलाएगा, इसका B S S I D. Okay, then यहाँ पे देखिए ये डिस्प्ले नेम, इट मीन्स ये क्या आपका एस एस आई डी, किस नाम से चाहते हैं, मैं बोलता हूँ होम नेटवर्क। तो ये मेरी क्या है, B S S I, sorry S S I D है, राइट। तो ये कुछ पैरामीटर थे हमने जो डिस्कस किए थे लास्ट वीडियो में। अच्छा, अभी देखिए इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं distribution system से स्टार्ट करके। distribution system क्या है, देखिए अगर आप देखें ये एक सिंगल एक्सेस पॉइंट है, है ना। मान लो आपको अपने घर में अगर वाईफाई की कनेक्टिविटी चाहिए है तो सिंपल एक एक्सेस पॉइंट खरीदिए, उसको अपने जो घर पे आपका स्विच है, जो राउटर स्विच का काम कर रहा है उस पर लगाइए और आपको अपना एक वाईफाई की घर में अच्छी खासी कनेक्टिविटी मिल जाएगी, ठीक है। और अगर पॉसिबल हुआ तो मैं आपको एक वीडियो इसके ऊपर सेपरेटली बना के ज़रूर अपलोड करूँगा कि होम नेटवर्किंग जो है, आप वाईफाई वाली wireless networking कैसे सेटअप करें अपने घर पे खुद के लिए या अपने ऑफिस में। तो yes, we will make a separate video on that. Okay, कंसेप्ट वही रहेंगे, डोंट वरी, बस ये कंसेप्ट अच्छे से एक बार क्लियर कर लें आपने। अच्छा, distribution system क्या बोलता है? मान लो ये एक सिंगल एक्सेस पॉइंट तक का तो हो गया, लेकिन एंटरप्राइज नेटवर्क में देखिए जहां पे आपको हज़ारों यूजर्स को, हो सकता है 20, 30, 50 बिल्डिंग्स हो, आपके हंड्रेड्स ऑफ फ्लोर्स हो, वहाँ पे कनेक्टिविटी देनी है, तो क्या एक एक्सेस पॉइंट से काम चलेगा आपका? नहीं ना। तो और दूसरा, अगर एक एक्सेस पॉइंट भी है मान लो आपका, और वो आपको दूसरे डिवाइसेस तक जोड़ना है, क्योंकि देखिए ये इसके अपने डिवाइसेज हैं, इसके साथ एसोसिएटेड हैं जो एसोसिएशन के थ्रू, पर ज़रूरी नहीं है ना कि इसको सिर्फ इन्हीं डिवाइसेज से कम्युनिकेशन करना हो, डिवाइसेज आपके दूसरे फ्लोर पे भी हो सकते हैं जो किसी और स्विच से जुड़े हैं, राइट। तो इसको आपको क्या है, नेटवर्क को एक्सटेंड करने के लिए आपको जोड़ना पड़ता है एक स्विच के साथ, ताकि स्विच से जो दूसरे डिवाइसेज जुड़े थे उनके साथ इसकी कनेक्टिविटी आ पाए। तो इस तरह के नेटवर्क को बोलते हैं distribution system. जब भी आप अपने एक्सेस पॉइंट को स्विच से कनेक्ट करते हैं, आपके वायर्ड नेटवर्क का पॉइंट पार्ट बनाते हैं, तो that is known as a distribution system, है ना। चलिए, तो जो आपका अकेला एक्सेस पॉइंट था वो आपका क्या कहलाता है, स्टैंड अलोन नेटवर्क। पर कभी ना कभी तो आपके जो wireless क्लाइंट हैं वो उनको ऐसे मेंबर से, ऐसे डिवाइसेज से भी कम्युनिकेशन करना पड़ेगा जो आपके इस बीएसएस के आउटसाइड है। उसके लिए क्या करेंगे, आपको अपना जो डिवाइस है, जो एपी है, आपके नेटवर्क पे लाना पड़ेगा। नेटवर्क पे लाने के लिए किससे जोड़ना पड़ेगा, स्विच से। आपको पता है कोई भी डिवाइस अगर नेटवर्क पे आना चाहता है तो उसका सबसे पहला पड़ाव कौन सा रहता है, उसको स्विच से जोड़ना पड़ता है, ठीक है। तो ये देखिए जरा, जो ग्रीन कलर में मैंने लिखा है, upstream wired ethernet network is known as distribution system. जब आप अपने स्विच से जोड़ते हैं अपने एक्सेस पॉइंट को, that is known as your distribution system. समझ पा रहे हैं? तो आगे ये नेटवर्क कितना मर्जी कॉम्प्लेक्स रहे, ये जो आपका पार्ट है this one, this is distribution system. जब भी स्विच से आप जोड़ पा रहे हैं, सिंपल सा अगर मैं आपको बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ अभी, ओके। तो पहला आपका था distribution system, उसके बाद देखते हैं कुछ और इसमें है। ओके, तो एक तो मैंने आपको अभी तक क्या बताया, सिंपल कि एक स्विच से जोड़ा सिंगल वीलैन के through, single connectivity, single SSID। पर एंटरप्राइज लेवल पे ना आप थोड़ा सा और चीज़ों को आ, अगर मैं अपने हमारे हिसाब से कहूँ तो मुश्किल कर सकते हैं। जैसे आपको बहुत सारी आप लगेगा कि यार यहाँ पे देखो एक ही नेटवर्क में मल्टीपल एस एस I Ds मिलेंगी, तो आपके लिए तो कॉम्प्लेक्स है कि यार किससे जुड़ूं। पर नेटवर्क में मैनेजमेंट के लिए, बेटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए क्या है, आपको बहुत सारा ये देखने को मिलेगा कि मान लो आप एक जो नेटवर्क एडमिन है, wireless नेटवर्क को जो मैनेज कर रहा है, वो चाहता है कि स्टूडेंट्स को अलग एस एस I D मिले, राइट। और उस S I D, S S I D पे पॉलिसी लगा दी कि एक स्टूडेंट 100 के बी पी एस से ज़्यादा की स्पीड नहीं ले सकता और एक दिन में एक जी बी से ज़्यादा डाउनलोड नहीं कर सकता, है ना।
दूसरा एक और एसएसआईडी बना दी वीआईपी, कि जो आपके मैनेजिंग डायरेक्टर है, जो मालिक हैं आपके, राइट, वीसी टाइप के लोग हैं, हायर अथॉरिटी वाले, उनको एक अलग एसएसआईडी से जोड़ दिया, उनको अनलिमिटेड स्पीड और अनलिमिटेड आपकी अथॉरिटीज़ एंड राइट्स दे दिए। समझ पा रहे हैं? इस तरह से आप मल्टीपल एसएसआईडीज, मल्टीपल नेटवर्क बना सकते हो सिंगल एंटरप्राइज लैन के अंदर या आपके कैंपस एरिया नेटवर्क के अंदर। तो ऐसा भी यस आप कर सकते हैं, और distribution system के बिना आप ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपको पता है जब तक स्विच से नहीं जोड़ेंगे मल्टीपल वीलैन्स नहीं बना पाएंगे। क्योंकि देखो स्विच के अंदर जैसे आप सोचेंगे, मान लो मैं आपको थोड़ा सा डिज़ाइन करके दिखाता हूँ यहाँ पे, आ, ये आपका था स्विच और ये आपने लिया था एक एक्सेस पॉइंट, जैसे मैं लेता हूँ ये वाला, और ये आपने जोड़ दिया है इस स्विच से, तो ये distribution system का पार्ट हुआ। अच्छा, ये स्विच क्या होगा, आपके बाकी स्विचेस से जुड़ा होगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये आपके डीएस से जुड़ा था, distribution system से, फिर ये आपके कोर से जुड़ा था, है ना। ओके, तो मैं क्या करता हूं कि मान लो हमने क्या बनाई हुई है, तीन वीलैन, है ना। आईएसपी का कनेक्शन किस पे लिया है, कोर स्विच पे। तो जैसे मैं अगर आपको थोड़ा सा और ड्रॉ करूं, ये देखिए आईएसपी का कनेक्शन ले लिया मैंने ना, जो ये मेरा स्विच, ये कोर स्विच कह लो इसको, या फिर आप इसको राउटर या फायरवॉल कह लो, मैं इसको स्विच से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ फिलहाल ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। यहाँ पे मैंने तीन डीएचसीपी सर्वर बना दिए, तीन इंटरफेसेस पे डीएचसीपी, मींस मैं VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30 अलग अलग वीलैन बना रहा हूँ। बना सकते हैं, इस स्विच तक ट्रांसफर कर सकते हैं, ट्रंक होना चाहिए पोर्ट, इस स्विच से इस पे कर सकते हैं, ये भी ट्रंक होना चाहिए। इस स्विच पे तीन वीलैन आ गई, कौन सी कौन सी आपकी वीलैन 10 है जो बनी है सिर्फ वीआईपीज के लिए, जिसपे अनलिमिटेड डाटा, अनलिमिटेड डाउनलोड सब कुछ है। फिर वीलैन 20 आपकी आई, ये किसके लिए है आपकी स्टूडेंट्स के लिए है, राइट। फिर इस पे आपको लिमिटेशन रहेंगी। फिर वीलैन 30 हो सकता है आपका एचआर, आपकी ट्रेनिंग, जो स्टाफ है उनके लिए हो सकता है इसको बीच के राइट्स मिले। समझ पा रहे हैं? तो ये ऐसा करने के लिए अब देखिए ज़रा, ये जो एस एस, ये जो आपका एक्सेस पॉइंट है, इसके अंदर ये कैपेबिलिटी है कि ये आपका एनकैप्सुलेशन को सपोर्ट करता है। इट मीन्स आप एफ ए ज़ीरो बाई वन को अगर ट्रंक बना देंगे तो इसका मतलब यही तीनों वीलैन आपका एपी भी सपोर्ट करेगा। इसका मतलब क्या हुआ, एपी अब तीन एस एस I D यहाँ पे सपोर्ट कर सकता है। जैसे V I P S S I D होगी, फिर स्टूडेंट एस एस I D रहेगी और फिर आपकी स्टाफ। तो जिसके लिए जो भी रहेगा, अब यहाँ पे ना आगे हम डिस्कस करेंगे आने वाले videos में कि आप सर्वर्स लगा सकते हैं, फायरवॉल या फिर wireless कंट्रोलर होगा, वहाँ पे आप वीआईपी वालों का अलग ग्रुप रहेगा, स्टूडेंट्स का अलग रहेगा और स्टाफ का अलग, इनके हिसाब से अलग अलग पॉलिसीज बनेंगी। तो जो वीआईपी वाले हैं, मान लो अब जैसे एक स्टूडेंट है तो स्टूडेंट को भी तो दिखेगा ना यहाँ पे कि भाई वीआईपी लिखा आ रहा है, उस पर क्लिक किया उसने, पासवर्ड मांगेगा, तो आप स्टूडेंट को सिर्फ स्टूडेंट का ही पासवर्ड देंगे, वीआईपी का नहीं। स्टाफ वालों को स्टाफ का ही पासवर्ड देंगे, आपके वीआईपी का नहीं। समझ पा रहे हैं? इस तरह से आप मैनेज कर सकते हैं। ये फ़ायदा है आपका distribution system यूज़ करने का।
आई होप ये क्लियर है पॉइंट आपको। ओके then, तो distribution system में और अच्छा ऊपर कुछ मिस तो नहीं किया हमने? यस ठीक है, वही जो डिस्कस किया हमने यही था। टैगिंग सपोर्ट करता है आपका इनकैप्सुलेशन को, तो मल्टीपल एस एस I डीज़ हैं, ट्रंकिंग रहेगी, ओके, चैनल सेम रहेगा। हाँ ये आपको ध्यान रखना है कि चाहे एस एस I D तीन दिखेंगी आपको, लेकिन सेम चैनल को, क्योंकि ए पी तो एक है ना, एक्सेस पॉइंट तो एक है, सिंगल एक्सेस पॉइंट है फिलहाल हमारा। तो एक एक्सेस पॉइंट मीन्स एक चैनल, दूसरा एक्सेस पॉइंट जो आसपास रहेगा उसका दूसरा चैनल। तो इसमें चाहे आप जितनी मर्जी एस एस I D बना लो, आप नंबर ऑफ यूजर उतने ही सपोर्ट कर पाओगे। मान लो ये जो आपकी पीछे से 100 एम बी पी एस की लाइन थी और अभी आपने क्या है कि 100 यूज़र सपोर्ट कर रहे थे, तो अब ये क्या है 30 30 40 या 33 33 यूज़र ऐसे सपोर्ट करेंगे और हर किसी को सेम चैनल का यूज़ करना पड़ेगा। तो ये आपको याद रखना, ऐसा नहीं है कि भाई अगर आपने एस एस I D ज़्यादा बना दी तो कवरेज ज़्यादा मिलेगी आपको या कनेक्टिविटी ज़्यादा मिलेगी, नहीं, लगता है ऐसा बट ऐसा है नहीं, क्योंकि हार्डवेयर तो आप सेम यूज़ कर रहे हो ना, एंटीनाज हैं आपके, ट्रांसमीटर रिसीवर, ये सब कुछ सिंगल है, एक ही हार्डवेयर यूज़ कर रहे हो एक एक्सेस पॉइंट का, है ना। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार कंफ्यूज करता है, आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो एक जो आपका फिजिकल एक्सेस पॉइंट था, मल्टीपल आपके लॉजिकल एक्सेस पॉइंट्स की तरह काम करता है, दैट्स इट. जो आपका वीलैन एक्चुअल में कंसेप्ट यही तो था, मल्टीपल जो आपके sorry single switch multiple switches की तरह आपको दिखता था कि जैसे आपने अलग अलग स्विच लगाए हैं, एक स्विच आपका एक नेटवर्क के लिए, दूसरा स्विच आपने दूसरे नेटवर्क के लिए। एक्चुअली हो क्या रहा था, एक ही स्विच के अलग अलग पोर्ट को आप अलग अलग नेटवर्क में यूज कर रहे थे, असाइन करके अलग अलग वीलैंस को, है ना। तो यही हुआ आपके एक्सेस पॉइंट के साथ। ओके देन फाइनली आपका एक्सटेंडेड सर्विस सेट। तो अच्छा, अभी तक हम single access point, single AP की ही बात कर रहे हैं, लेकिन आप सोचिए क्या एक एंटरप्राइज नेटवर्क में सिंगल एपी से काम चलेगा? नो। हाँ, इस तरह से आप एक छोटा मोटा नेटवर्क बना सकते हैं, नो प्रॉब्लम, जहाँ पे कम यूजर्स हैं, आपके ऑफिस का सेटअप कर सकते हैं distribution system से, लेकिन एक एंटरप्राइज wireless लैन नहीं क्रिएट कर सकते आप थाउजेंड्स ऑफ यूजर के साथ, है ना। वहाँ पे आपको बहुत सारे एपी चाहिए, बहुत सारे एक्सेस पॉइंट। एक बिल्डिंग पे चार फ्लोर हैं, हो सकता है एक फ्लोर पे आपको चार एक्सेस पॉइंट लगाने पड़े, दूसरे पे आपको दस लगाने पड़े क्योंकि वहाँ पे यूजर ज़्यादा थे, हो सकता है थर्ड फ्लोर पे यूजर कम है, दो लगाएं, समझ पा रहे हैं। इस तरह से बहुत सारे एक्सेस पॉइंट्स हैं और हर एक बिल्डिंग में अलग अलग फ्लोर के अलग अलग एक्सेस स्विचेज रहेंगे। अगर ये आपको आप और ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए ना इस वाले पार्ट की, तो आप देखिए एक वीडियो बनाई थी हमने कि कैंपस एरिया नेटवर्क कैसे कॉन्फ़िगर करें, how to configure and how to create design campus area network, वो ज़रूर देखिए आप, इसके ऊपर ही पूरी वो वीडियो है, है ना।
चलिए ओके, तो ये जो आप मल्टीपल एक्सेस पॉइंट्स यूज़ करते हो, मल्टीपल स्विचेस distribution system use करते हो, उसको बोलते हैं एक्सटेंडेड सर्विस सेट। पहले हमने क्या पढ़ा था, BSS, basic service set, single access point था, ये देखिए ये वाला, और उसके अराउंड जो एक कनेक्टिविटी एरिया था उसको बोलते थे बीएसएस। लेकिन अब जैसे मल्टीपल आप एक्सेस पॉइंट यूज करेंगे और स्विचेस से एक साथ जोड़ के, जैसे मैं दिखाऊं आपको लाइक दिस, है ना, इस तरह से, तो यहाँ पे कुछ यूजर्स रहेंगे, मैं आपको दिखा दूं, स्मार्ट डिवाइसेस, तो इसका अपना नेटवर्क रहेगा इस वाले एपी का, आई डोंट नो ये इससे जुड़ेगा कि इससे जुड़ेगा, जाके वो ऊपर वाले से जुड़ गया, आप सोचिए इससे ही जुड़ा है, है ना, और इसका अपना बीएसएस रहेगा। और जब ये मल्टीपल बीएसएस आपके डिस्ट्रीब्यूशन स्विचेस, अ, सिस्टम के थ्रू जुड़ते हैं तो ये आपका टोटल कहलाता है एक्सटेंडेड सर्विस सेट, ईएसएस। समझ पा रहे हैं? So that is ESS. Okay then, तो ठीक है, ये एग्जांपल मैंने अभी बताया आपको। Then independent basic service set, एक एडहॉक कनेक्शन। एडहॉक का मतलब क्या होता है कि वन टू वन डायरेक्ट, जैसे आपकी कनेक्टिविटी वायर में भी थे ना, एक लैपटॉप दूसरे लैपटॉप से जोड़ दो, आपको कोई उसमें स्टार टोपोलॉजी, कोई स्विच कुछ नहीं यूज करना, बट स्टिल वो एक पर्सनल एरिया नेटवर्क था, है ना। तो wireless लैन के अंदर जो आपके पर्सनल एरिया नेटवर्क है उनको एडहॉक नेटवर्क बोलते हैं। आप इस सिंपल इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, राइट। पर वही बात है, ये स्केल, स्केलेबल नहीं है, आपके कुछ एक डिवाइसेज आप सपोर्ट कर सकते हो बट इससे ज़्यादा नहीं, है ना। अदर wireless टोपोलॉजीज, तो अ, बाकी wireless टोपोलॉजीज के बारे में हम बात करेंगे अगली वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपको, अ, काफ़ी अच्छी लगी होगी, काफ़ी कुछ नई चीज़ें हमने यहाँ पे इंक्लूड की थी, बी एस एस, देन आपका, अ, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, मेनली तो हमने distribution system की बात की है ना। तो आप ज़रूर बताइए मुझे कैसी लगी ये वीडियो आपको। And yes, I don't know, देखिए अगर कोई भी ऐसा फीडबैक है जो आपको लगे कि हमारी इस जर्नी को, इस लर्निंग को और बेहतर बना सकता है, तो यस मुझे ज़रूर बताइएगा, फीडबैक देते रहिए अपने। एंड यस, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye bye and take care.